नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं ज्योतिष ज़रा हट के। ग्रह परिवर्तन शुक्र के विषय में हम चर्चा करेंगे। शुक्र का राशि परिवर्तन 27 फरवरी को होने जा रहा है। मकर राशि में शुक्र का प्रवेश होगा। 27 फरवरी को मकर राशि में शुक्र का प्रवेश होने जा रहा है धनु से, और यहां इनकी उपस्थिति रहेगी 30 मार्च तक। 27 फरवरी से 30 मार्च तक शुक्र मकर राशि में रहेंगे, जहां पर शनिदेव और मंगल भी रहेंगे। अब हम केवल इंडिविजुअली आपको पहले बता देते हैं, वैसे तो फिर मिश्रित फल भी हम बताएंगे कि मकर का शुक्र आप मेष से लेकर मीन तक वालों के लिए क्या फल देगा। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। दसम में द्वितीयेश और सप्तमेश होकर के उपस्थित होंगे, केंद्र और द्वितीय के स्वामी होकर के धन की वृद्धि करेंगे। प्रमोशन आपका हो जाएगा, पेंडिंग चल रहा था आगे बढ़ जाएगा। महिला बॉस का साथ मिलेगा, कुछ पुरानी समस्याओं का हल स्वतः होगा, मजबूती आएगी। ड्रॉबैक क्या होगा इनका? शाह खर्ची, अर्थात अनावश्यक खर्च शो करने के लिए, दिखाने के लिए बढ़ा देंगे। वृषभ राशि, वृषभ वालों के लिए वरदान होने जा रहा है शुक्र की उपस्थिति। वृषभ के लिए यह परिवर्तन नवम भाव में है, केंद्र के स्वामी होकर त्रिकोण में आए, सब प्रकार से शुभता रहेगी, लेकिन उसके मूल में धर्म और कर्तव्य परायणता अगर है तो ही शुभता रहेगी, अन्यथा आपकी कुंडली में छठे का स्वामी भी शुक्र होता है वृषभ वालों के लिए, लिहाजा गुप्त शत्रु आपके एकदम से पनप जाएंगे, बढ़ जाएंगे। तो बैलेंस बनाने बनाए रखने के लिए ईमानदारी और कर्तव्य बोध आपको जरूर होना चाहिए। मिथुन राशि, मिथुन राशि के लिए अष्टम में शुक्र का प्रवेश है, बारहवें के स्वामी हैं और पंचम के स्वामी हैं। अष्टम भाव में शुक्र का आना कामेच्छाओं के प्रति प्रबल इच्छा देगा, एकांतवास से बचिएगा। मिथुन राशि की लड़कियों को भी अकेले में रहने से बचना चाहिए, कुविचार बहुत आएंगे। जीवनी शक्ति का ह्रास होगा, गुप्त संबंधों की तरफ उत्कंठ इच्छा बढ़ेगी। ऐसी महिलाएं, ऐसे पुरुष जो अकेले रहते हैं, पति पत्नी से दूर रहते हैं, उनके लिए खतरे की घंटी है। कम कहना अधिक समझना। धन खर्च भी बढ़ेगा।
स्त्री से वाद विवाद की संभावना भी बढ़ेगी। कर्क राशि, आपके सप्तम भाव में शुक्र का प्रवेश है। विवाह फटाफट होने जा रहा है, चाहे लड़की हो या लड़का। अगर कुंडली में अविवाहित योग नहीं है तो, कुंवारा कुंवारी योग नहीं है तो शादी होने की संभावना बढ़ रही है। व्यक्तित्व में निखार आएगा, रंग और फेयर होगा, कुछ वस्त्र आदि की खरीदारी करेंगे, वार्डरोब आपका बढ़ेगा, श्वेत रंग की तरफ आकर्षण जाएगा, इंटरव्यूज में सफलता मिलेगी, नई नौकरी की संभावना है, परिवार में थोड़ी सी खुशहाली आएगी, मन विनोद प्रिय रहेगा, सब कुछ सकारात्मक है, कुछ भी बहुत गड़बड़ नहीं है। एंजॉय करिए, कर्क वाले मस्त एंजॉय करें। सिंह राशि आपके लिए दसम के स्वामी हैं और तृतीय के स्वामी हैं और आ गए छठे में। गुप्त शत्रुओं के प्रति रुझान आपका बहुत डिफेंसिव रहेगा, उनसे आप दो दो हाथ करके जीत जाएंगे। कहीं पैसा ब्लॉक हो सकता है, कोई आपसे पैसा लेगा फंसा देगा। परिवार में कुछ वैमनस्य की स्थिति रहेगी, पिता से वैचारिक मतभेद होगा, ननिहाल पक्ष से कुछ अप्रिय समाचार मिल सकता है। कन्या राशि, शुक्र का परिवर्तन 27 फरवरी से 31 मार्च, 31 को फिर कुंभ में आ जाएंगे मकर से शुक्र। कन्या राशि वालों के लिए द्वितीय भाव के स्वामी है और नवम भाव के स्वामी है। यहां स्थिति ठीक ठीक रहेगी, कोई बहुत गड़बड़ नहीं होने जा रही है। पंचम में शुक्र मकर राशि के आपके लिए सकारात्मक है। पैसे के मामले में यह एक महीना 30 मार्च तक का समय ऐतिहासिक है, लिख के रख लीजिएगा कन्या राशि वालों के लिए। संतान का सुख, कन्या रत्न की प्राप्ति, विवाह की संभावना, प्रेगनेंसी कंसीव हो जाएगा, बच्चा कंसीव होने की संभावना, ये सब सकारात्मक है। वाहन सुख कन्फर्म, मकान परिवर्तन कन्फर्म, रेंट पे चेंज कन्फर्म, गारंटीड, लिख के रखिए। तुला राशि, चतुर्थ भाव में शुक्र आए हैं, मकान और वाहन जबरदस्त लाभ, अद्भुत कारक भूमिका निभाएंगे। नई नौकरी, विवाह की संभावनाएं, प्रसिद्धि, अवार्ड मिलना, रुके धन की प्राप्ति सब होने जा रहा है। जो एक्टिंग मॉडलिंग के क्षेत्र से उनको नए नए प्रोजेक्ट मिलेंगे। मार्च 30 तारीख तक जबरदस्त आपको ऑफर आने वाला है। बड़े मकान की संभावना, फार्म हाउस लेने की संभावना, बाग बगीचा लगाने की संभावना, समुद्री यात्राओं के संभावनाएं, विदेश से शुभ लाभ की स्थिति, सब कुछ आपका होगा। अनोखा लाभ होने जा रहा है।
वृश्चिक राशि, आपके लिए थर्ड हाउस में शुक्र की उपस्थिति है। बहन भाइयों से विशेष लाभ होगा। थर्ड हाउस, छोटे बहन भाइयों से विशेष लाभ होगा। आलस्य आएगा, काम में मन कम लगेगा, रुके धन की लेकिन प्राप्ति होगी। नया प्रेम प्रसंग चल सकता है। हाँ, पंचम से एकादश भी है भाई, क्या आनंद है। बहुत शुभ स्थिति है आपके लिए। मेहनत करेंगे फल मिलेगा। धर्म क्षेत्र में विशेष उपलब्धि, कुछ धार्मिक यात्राएं निश्चित हैं। धनु राशि सेकेंड हाउस में आ गए, एकादश भाव के स्वामी होकर के, एकादश भाव के स्वामी होकर और छठे भाव के स्वामी होकर आपका पैसा कोई गिद्ध निगाह से नजर रखा है हड़प लेगा, एक तो ये दिक्कत है, लेकिन पैसा आता रहेगा उसकी संभावना प्रबल रहेगी। यात्राओं में लाभ होगा, परिवार में नए मेहमान का आगमन होगा, मित्रों का साथ मिलेगा। पति पत्नी के बीच थोड़ा सा दुराव आ सकता है, पति पत्नी के मध्य कोई और भी आ सकता है। मकर राशि, आपकी राशि में शुक्र का आगमन मकर राशि के लिए एवर बेस्ट योग है। मूल त्रिकोण और केंद्र के स्वामी है भैया, पंचम और दसम के स्वामी है भैया। मतलब हमारे पास शब्द ही नहीं है कहने के लिए कि कितना कुछ मिलेगा आपको। यहां बोलना आवश्यक होगा कि शुक्र के साथ शनिदेव भी रहेंगे, मतलब अनोखा योग कारक संभावनाएं बनती हैं, अनोखा, अद्भुत है, ऐतिहासिक जीत लेने जा रहे हैं। मतलब मेरे पास शब्द नहीं है, क्या क्या कहूं मैं, सब सोचेंगे जो हो जाएगा। कुंभ राशि बारहवें में आए हैं, बारहवें में आना इनका अनावश्यक खर्च बेतहाशा बढ़ाएगा। कोई दोस्त धोखा दे सकता है, लंबी यात्राएं टाल दीजिएगा, मानसिक तनाव मिलेगा, स्त्रियों पर धन खर्च होगा, गुप्त संबंध अवैध संबंधों के प्रति थोड़ा सा संभल जाइएगा, खतरे की घंटी है। मीन राशि, एकादश भाव में शुक्र की यह युति, थर्ड हाउस के स्वामी होकर अष्टम भाव के स्वामी होकर थोड़े से नकारात्मक हैं। आपके लग्नेश के परम शत्रु हैं शुक्र, तो आपको बहुत सावधान रहने की आवश्यकता है। आपका लाभ, आपका लाभांश कोई ले सकता है, उस पर गिद्ध निगाहें डाल सकता है, खतरनाक की स्थिति में आ सकता है, सावधान रहिएगा। शुक्र की स्थिति को सुधारने के लिए खटाई से त्याग करें, खटाई कम खाएं। कुंवारी कन्याओं को, छोटी बच्चियों को कुछ मीठा, चॉकलेट, टॉफी आदि देते रहिएगा, शुक्र बहुत अच्छा फल देगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। सरस्वती औरा कवच मिलकर पाने के लिए गोरखपुर और लखनऊ आप मिल सकते हैं। गोरखपुर में 18 फरवरी और लखनऊ में 22-23 फरवरी, और उसके बाद 3 मार्च से लगातार इंदौर, मुंबई, पुणे, अहमदाबाद आ रहा हूं। नमस्कार, श्री राधे।